कि दोनों को एक ही शक्त से धोका मिल है पस पस सिर्फ इतना है कि आप वो धोका कबूली नहीं करना चाहती धोका तो तुम दे रही हो ये जूट बोलके कि तुम इद्रीस की बीवियो ड्रामे कर रही हो वही हकीकत बताने आई हूँ मैं यहाँ पर अच्छ चलो फिर बताओ आप कौन सा जूट गड़ा है तुम ने बताओ मैंने कहा ना मुझे आपसे बात ही नहीं करनी मुझे सिर्फ अपने शाहर से बात करनी है बस अब आगे मत बोला मरना उठा के बाहर फेंग दूँगी मैं तुम्हें आप ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम दोनों का स्टेटस एक ही जैसे हैं दोनों द्रीज की भीवी और दोनों के पास ही एक-एक बेटा भी है यह सारी जूटी कहानिया तो तुम मुझे पहले सुना चुकी हो और याद है ना कैसे शर्मिंदा होके गई थी किया है